क्या आपके भी पास Redmi या MI का फ़ोन है और आपके Redmi या MI के फ़ोन में लॉक स्क्रीन पर आपका जो wallpaper होता है वो ऑटोमेटिक आपका चेंज नहीं हो रहा है? तो इस problem को आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। जैसे अपने फ़ोन को हम यहाँ से लॉक करते हैं, लॉक करने के बाद अगर हम उसे ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा wallpaper है वो ऑटोमेटिक आपका चेंज नहीं होता है। अगर आप यहाँ से फिर से इसे लॉक करते हैं, लॉक करने के बाद फिर से आप ऑन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपका wallpaper है वो ऑटोमेटिक आपका चेंज नहीं होता है। तो इस problem को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं और उसके बाद आपका जो लॉक स्क्रीन पर wallpaper होगा वो आपका automatic change होना स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि आपके फ़ोन में ये problem आपके पास कब आती है और इसे कैसे सॉल्व किया जा सकता है। तो ये problem आपके फ़ोन में तब आ जाती है जब अपने फ़ोन में यहाँ पे जो आपका थीम होता है, अगर आप अपने फ़ोन में थीम है जो उसे अगर आप चेंज कर देते हैं या आप यहाँ पर अपना फ़ोटो wallpaper में सेट कर देते हैं तब आपके सामने ये problem आ जाता है। तो सबसे पहले आपको जाना होगा अपने फ़ोन के थीम में। थीम में जाने के बाद इस तरीके से आपके सामने थीम का पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ से बैक आ जाएंगे, माई प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा थीम, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो आपके फ़ोन में क्लासिक थीम मिला हुआ है उसे ही आपको अप्लाई कर लेना है। तो हमारे फ़ोन में ये क्लासिक थीम है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सारा का सारा अप्लाई कर लेना है, ये सारे ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद अप्लाई कर देना है। जैसे आप इसे अप्लाई करेंगे अब आपके फ़ोन के अंदर आपके जो फ़ोन में क्लासिक थीम मिला हुआ था वो यहाँ पर सेट हो चुका है। सेट होने के बाद अगर आपने कोई wallpaper आपने सेट करके रखा है, आपने सेट किया हुआ है, तो wallpaper पर क्लिक करके अपना फोटो आप यहाँ पर सेट नहीं करेंगे। जो आपको सिस्टम में मिला हुआ है वो आप यहाँ पर सेट करेंगे, सिस्टम wallpaper, और इनमें से आप किसी भी wallpaper को आप सेट करेंगे और कोई दूसरा wallpaper आप डाउनलोड करके सेट नहीं करेंगे। बस इतना काम करने के बाद आपको जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा ग्लैंस। तो जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे ग्लैंस तो आपके सामने अभी आ जाएगा। अगर बाई चांस नहीं आता है तो अब अपने फ़ोन को आप यहाँ से लॉक यानी कि लॉक करिए। तो हम यहाँ से लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद अभी आपको देखने को मिलेगा ये wallpaper है। फिर से हम यहाँ पर इसे लॉक करते हैं। लॉक करने के बाद देखने को मिलेगा हमारा wallpaper अभी भी यहाँ पर चेंज नहीं हो रहा है। तो अब यहाँ पर करना क्या है कि यहाँ पर आपको एक ये ऑप्शन मिलेगा, इस लंग आपको स्वाइप करना है। जैसे आप इस लंग आप इसे स्वाइप करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा टर्न ऑन का ऑप्शन और इसे आपको यहाँ पर टर्न ऑन कर देना है। तो आपको यहाँ से टर्न ऑन कर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपका टर्न ऑन हो जाएगा। बस उसके बाद आप यहाँ से अपने फ़ोन को लॉक करिए। लॉक करने के बाद ऑन करेंगे, आपका wallpaper अब यहाँ पर चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसा कि अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा wallpaper automatic change होना स्टार्ट हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप अपने फ़ोन के अंदर ये problem आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप बाई चांस ये problem आपका इस तरीके से सॉल्व नहीं होता है तो आपको जाना होगा अपने लॉक स्क्रीन में। लॉक स्क्रीन में जाने के बाद यहाँ पर मिलेगा ग्लैंस फॉर MI, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये सेटिंग आपको यहाँ से चालू कर देना है। चालू करने के बाद फिर आपका सारा problem fixed हो जाएगा और आपके लॉक स्क्रीन पर जो आपका wallpaper है वो आपका यहाँ पर automatic change होना स्टार्ट हो जाएगा।
जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।